पहले तेजस्वी यादव और अब लालू प्रसाद यादव, दोनों पिता और पुत्र भूमिहारों को खुश करने में लगे हुए हैं। अब तेजस्वी यादव भूमिहारों को लेकर कहते हैं कि गलती हुई है तो उसके लिए हम माफी मांगते हैं। और यह बात तब तेजस्वी यादव ने कही थी जब Bihar में उपचुनाव हो रहा था। अब लालू प्रसाद यादव भूमिहारों के मंच पर जाते हैं और अखिलेश प्रसाद सिंह जो उनके विश्वास पात्र हैं उनसे अपनी तारीफ करवाते हैं। तारीफ का मतलब कि कहानी सुनवाते हैं कि कैसे लालू यादव भूमिहारों के लिए काम करता है। और इसके पीछे की कहानी कही जा रही है कि लालू यादव केवल चाहते हैं कि भूमिहारों के मन में उनको लेकर जो एक नकारात्मक छवि बनी हुई है वो छवि टूट जाए। और आगे इसी कहानी पर चर्चा करेंगे कि आखिरकार लालू यादव और आरजेडी को ए टू जेड की पार्टी बनाकर अब क्या हासिल करना चाहते हैं। बाकी नमस्कार, मेरा नाम है मोहित कुमार सिंह और आप Janta Junction देख रहे हैं। Bihar की राजनीति में कही जाती है कि अगड़ों की जनसंख्या कम है, लेकिन सामाजिक स्तर पर अगर कोई अगड़ी जाति किसी पार्टी के साथ जाती है तो उसको फायदा कई गुना ज्यादा का होता है। और फायदा इसलिए ज्यादा का होता है क्योंकि सामाजिक प्रभाव उनका इतना ज्यादा है। अब भूमिहारों के मंच पर लालू यादव जाकर जब यह कहानी सुनवाते हैं कि अखिलेश प्रसाद सिंह जो भूमिहार हैं उनको हमने जबरन सांसद बनवाया, तो इसके पीछे बहुत बड़ी रणनीति है। तेजस्वी यादव ने भूमिहार को विधायक बनाया, एमएलसी बनाया और तेजस्वी यादव के बाद लालू प्रसाद यादव भूमिहारों के सबसे बड़े नेता कह लीजिए श्री कृष्ण सिंह, उनके जयंती समारोह में जाकर वहां पर कहानी सुनवाते हैं कि कैसे भूमिहार नेता को हमने आगे बढ़ाया। अब अखिलेश प्रसाद सिंह के बारे में कहा जा रहा है कि लालू प्रसाद यादव ने अखिलेश प्रसाद सिंह को चुना है। अब अखिलेश प्रसाद सिंह लालू यादव के विश्वास पात्र हैं क्योंकि लालू यादव ने ही उनको विधायक बनाया, राज्य में मंत्री बनाया, फिर उनको केंद्र में लेकर गए, फिर कांग्रेस पार्टी के जरिए अखिलेश प्रसाद सिंह को राज्यसभा का सांसद बनवाते हैं। तो इसका मतलब साफ है कि लालू यादव जो कहेंगे अखिलेश प्रसाद सिंह वही करेंगे। और अखिलेश प्रसाद सिंह के सहारे लालू यादव की कोशिश है कि भूमिहारों के मन में जो छवि बनी है कि लालू यादव के शासनकाल में उनके साथ क्या कुछ हुआ, उस छवि को तोड़ा जाए। क्योंकि लालू यादव जानते हैं कि अब आगे की राजनीति में अगर भूमिहारों को राष्ट्रीय जनता दल अपने पाले में कर लेती है तो आगे आने वाले कई दशक तक राजनीति राष्ट्रीय जनता दल के लिए एक तरफा हो जाएगी।
और अगर भूमिहार इधर से उधर होता है तो इसके पीछे सबसे बड़ा कारण है कि भारतीय जनता पार्टी जरूरत से ज्यादा कमजोर होगी, इतनी कमजोर कि वो लालू यादव के राष्ट्रीय जनता दल और नीतीश कुमार के जनता दल यूनाइटेड के सामने खड़ा तक नहीं हो पाएगी। कहा जा रहा है कि लालू यादव माहिर खिलाड़ी हैं, कुछ भी अन्यथा में वो नहीं करते कि हमने ऐसे ही कर दिया, बल्कि सबके पीछे सोची समझी रणनीति होती है। और कहा जा रहा है कि इस बार की रणनीति है कि यादव सबसे ज्यादा तो है, सबसे ज्यादा उसकी जनसंख्या तो है, लेकिन अगर भूमिहार को अपने पाले में किया जाता है तो सामाजिक प्रभाव उनका कई गुना ज्यादा पड़ता है और इसके कारण राष्ट्रीय जनता दल को एक अभूतपूर्व आप कहिए कि समर्थन ग्राउंड पर मिलेगा। अब आगे देखते रहिए कि राजनीति में और क्या कुछ होता है। कहा जा रहा है कि राजनीति में कब क्या हो जाए किसी बात का ठिकाना नहीं। तेजस्वी यादव ने कोशिश भी किया, उपचुनाव में एक जगह तेजस्वी यादव को वोट मिला भी, लेकिन लंबे समय तक भूमिहारों का वोट ट्रांसफर करने के लिए लंबा मेहनत करना पड़ेगा और शायद लालू यादव अब वही कर रहे हैं। आपकी क्या राय है कमेंट बॉक्स में लिखकर बताइएगा। कैमरे के विशाल खड़े हैं और मैं मोहित कुमार सिंह, बहुत बहुत धन्यवाद।